नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद इस वीडियो में हम बात करेंगे REGULAR INCOME की। इतनी महंगी बाजार में क्या ऐसा कोई सोर्स है जिससे हम REGULAR INCOME जनरेट कर सकते हैं? जी हाँ, हम उसी पे बात करेंगे। हम बात करेंगे NIFTY FUTURES TRADING पे, जहां पर आपके लिए टाइम वैल्यू का कोई रिस्क नहीं होता है और अगर आपके पास एक अच्छा सेटअप है तो आप बिल्कुल वहां से REGULAR INCOME जनरेट कर सकते हो। ये वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि फ्यूचर्स में TRADING बहुत रिस्की होती है। और दूसरी चीज़, अगर आप दिमाग लगा कर करते हो, बहुत ही छोटे अमाउंट से आप REGULAR INCOME भी जनरेट कर सकते हो। तो जैसा कि कहा गया है कि जितना ज़्यादा रिस्क होगा उतना ज़्यादा रिवार्ड होगा, लेकिन अगर हम स्मार्ट काम करें तो रिस्क कम लेकर भी हम रिवार्ड उतना पा सकते हैं जितना हम डिजर्व करते हैं, राइट। क्योंकि मैं आपको यहाँ बहुत बड़ी चीज़ नहीं बताऊंगा, तो थोड़ा सा मतलब हवा हवाई बातें मैं नहीं करना चाहता, नहीं तो मैं भी कह सकता था कि आप, अ, हर हफ्ते पैसा डबल कर सकते हो, तो ये सब चीज़ मैं नहीं बताऊंगा। मैं REGULAR INCOME की बात कर रहा हूँ कि अगर आपके पास, अ, छोटा अमाउंट है, जैसे कि मान लेते हो पचास हज़ार, तो आप उस पचास हज़ार से कैसे पाँच सौ से सात सौ रुपये जनरेट कर सकते हो, वही मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। और क्या एक सेटअप काम करता है या नहीं, वो भी मैं आपको वीडियो के अंत तक बता दूंगा। तो चलिए, सबसे पहली चीज़ हम आपको दो बातें यहाँ पर बताएंगे, ठीक। सबसे पहली बात यह है कि एक होती है निफ्टी, ठीक है, निफ्टी होती है। अब इसके अंदर आपको पता है पचास स्टॉक्स होते हैं, इतना आप जानते हो। इन पचासों स्टॉक्स की कुछ वैल्यू होती है, उस वैल्यू को डिराइव करने के लिए वेटेज दिया जाता है। और ये सब बातें मैंने दूसरे वाले चैनल पे बेसिक वीडियो में करी हुई हैं, ठीक। इतना समझ लीजिए जो मैंने बताया। इन स्टॉक्स की वैल्यू होती है, उस वैल्यू का वेटेज इस निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में होता है, जो कि अभी कितना चल रहा है, अभी क्लोज टू पंद्रह हज़ार चल रहा है। मैं पंद्रह हज़ार मानूंगा, थोड़ा सा नीचे है लेकिन फिर भी मैं मानूंगा पंद्रह हज़ार, ठीक है। मान लेता हूँ निफ्टी अभी पंद्रह हज़ार है, ठीक। अब आपने मान लिया निफ्टी अभी पंद्रह हज़ार है और आपको एक चीज़ पता है कि निफ्टी या तो ऊपर जाएगी या तो नीचे जाएगी, ये सबको पता है, ठीक। अब अगर आप इतने कॉन्फिडेंस में हो कि निफ्टी यहाँ से पंद्रह हज़ार एक सौ रुपये चली जाएगी, ठीक है, पंद्रह हज़ार एक सौ रुपये चली जाएगी, तो आपके पास पहला चारा है कि आप निफ्टी के सारे स्टॉक्स को खरीद लो, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट की वैल्यू बना देंगे आपके लिए अगर आपको खरीदना है, और वहाँ पर आप एक बड़ा अमाउंट कमाओगे भी। लेकिन अगर आप निफ्टी को ही खरीद लो तो क्या हो, और यहाँ पर आपको आपके एक्सचेंजेस, आपका ब्रोकर एक बड़ी मार्जिन इनबिल्ट देता है। इनबिल्ट मार्जिन का मतलब क्या है कि अभी समझा दूंगा कितनी मार्जिन मिलती है, लेकिन समझिए कि अगर मैं कह दूं कि आपको ये पंद्रह हज़ार की निफ्टी जो है, अगर मैं इसका दस लाख का सामान, ठीक है, दस लाख का सामान केवल और केवल डेढ़ लाख में दिला दूं, तो आप क्या कहोगे, हाँ भाई अच्छी बात है। और मैं कह दूं डेढ़ लाख भी नहीं सही, मैं आपको पचास हज़ार में दिला दूं, तो आप कहोगे वेरी गुड। तो यही चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। और याद रखिएगा, अगर निफ्टी पंद्रह हज़ार से पंद्रह हज़ार एक सौ गई तो आपको सात हज़ार पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट होगा, ठीक, प्रॉफिट होगा, क्योंकि जो निफ्टी की साइज है जो खरीदनी है आपको मिनिमम पचहत्तर साइज खरीदनी है, जिसको हम NIFTY FUTURES भी कहते हैं, ठीक है, NIFTY फ्यूचर ऐसे, और ये बीच में लिखा रहता होगा महीना, निफ्टी फरवरी फ्यूचर, निफ्टी मार्च फ्यूचर। मैं समझाऊंगा आपको, वीडियो लंबी होगी और आप सब कुछ समझ जाओगे, बस मैं चाहता हूं कि आपको एक एक चीज़ समझ में आ जाए। अब ये 100 पॉइंट जो निफ्टी भागी, आपके साइड भागी, आप चाह रहे थे कि निफ्टी 15,000 से 15,100 चली जाए और आपका हो जाएगा 7,500 का प्रॉफिट। कितने पे? 1.5 लाख पे। और इस 1.5 लाख की वैल्यू आपको एग्जैक्टली मिल रही है कित-, कहाँ से? एक्सचेंजेस से, क्योंकि वो आपको 10 लाख का सामान सिर्फ और सिर्फ 1.5 लाख में प्रोवाइड कर रहे हैं। याद रखिएगा, अभी इसमें आपके ब्रोकर की मार्जिन नहीं जुड़ी। आप अगर आपके ब्रोकर की भी मार्जिन जोड़ लो तो 50,000 रुपये से ही आपको ये मिल सकता है। और 50,000 पे अगर आप 7,500 कमा लेते हो तो क्लोज टू ये 15% के आसपास का रिटर्न है। यानी कि अगर आप फुल मार्जिन यूज करते हो तो 15% का रिटर्न है, ठीक है, अगर आप फुल मार्जिन यूज करते हो। और अगर आप हाफ, मतलब जो नॉर्मल मार्जिन आपको मिलती ही मिलती है, तो वहाँ से आप कितना परसेंट रिटर्न जनरेट करोगे? यहाँ से आप जनरेट करोगे 5% की इनकम, यानी कि 5% इनकम निफ्टी के 100 पॉइंट के मोमेंटम में है, ठीक। अगर निफ्टी 100 पॉइंट भाग गई, आपने जो सोचा, तो आपको 5% का रिटर्न मिला। बिल्कुल बेसिक जो आपको लेवरेज मिलता है एक्सचेंजेस की तरफ से। अगर निफ्टी 50 पॉइंट भागती है तो आपको 2.5% का रिटर्न मिलेगा, ठीक है। अगर निफ्टी 25 पॉइंट भागती है तो आपको 1.25% का रिटर्न मिलेगा। और मैं सिर्फ इतना आपसे कह रहा हूँ, आप निफ्टी के 25 पॉइंट के मोमेंटम को कैप्चर करने की बात का सेटअप एक अपना बना सकते हो। कुछ भी मैंने ब-, बहुत सारे सेटअप की बात करी है, हमारा भी एक सेटअप है, आप उसके लिए कनेक्ट कर सकते हो। और इस 25 पॉइंट के मोमेंटम में अगर आप निफ्टी से 1.25% अपनी इनकम पे जनरेट करोगे, ठीक है, ओवरऑल 1.25% अगर आप जनरेट करते हो, ये एक बड़ा नंबर होता है जो भी अमाउंट हो आपके पास। और ये 2.5% आप अपनी ब्रोकरेज मान लीजिए, ठीक है, ब्रोकरेज मान लीजिए, तो भी आपका 1% इनकम आपकी हो गई ना। अब कहने में ये चीज़ें आसान लगती हैं, लेकिन करने में थोड़ा सा ना सेटअप अगर आपका अच्छा नहीं हुआ तो आपको दिक्कतें भी आ सकती हैं। और जब भी आप फ्यूचर्स में TRADING करो, stop loss is must for you, क्योंकि यही आपको सेव करेगा। क्योंकि आपको पता है आप 1.5 लाख में 10 लाख का सामान लेकर बैठे हो, अगर थोड़ा सा इधर उधर हुआ, आपका स्टॉप लॉस नहीं काम किया तो, तो गए काम से। तो यहाँ पर अगर आप स्टॉप लॉसेस को मेंटेन कर रहे हो, सारी चीज़ें आपके फेवर में रहेंगी। यहाँ पर आपको लॉसेस भी होंगे, प्रॉफिट्स भी होंगे। जैसे कि कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई साहब 15,000 से निफ्टी क्या 16,000 चली जाएगी, 17,000 चली जाएगी, लेकिन गिरने को ज़्यादा गिर सकती है। तो मैं मान लेता हूँ कि अगर निफ्टी यहाँ से 1000 पॉइंट ऊपर चली जाती है, ठीक, 1000 पॉइंट ऊपर चली जाती है, 16,000 हो जाती है, तो आपको कितने, अ, का नुकसान होगा? 75,000 का नुकसान होगा। याद रखिएगा, सिर्फ 1.5 लाख पे 50% पैसा साफ। लेकिन अगर निफ्टी 15 से 14 चली जाती है एज एक्सपेक्टेड, तो आपको पचहत्तर का हज़ार का प्रॉफिट भी होगा। तो सोच लीजिए, ये दो धारी तलवार है, लेकिन अगर आपका सेटअप अच्छा है, सेटअप अच्छा है आपका, तो आप बहुत बेहतरीन हैंडसम अमाउंट कमा सकते हो। और मैं फिर से वही कहूँगा कि अगर आपको एक तूफानी तलवार दे दी गई जो सबके गले काट सकती है, तो उसको सावधानी बरत के रखना भी चाहिए, क्योंकि वो आपका भी गला काट देगी, वो आपको नहीं पहचानेगी।
तो यहाँ पर अगर आपको TRADING करना है, बहुत ही ज़्यादा रूल स्टिक हो जाना है, चीज़ों को समझना है, सेटअप को समझना है, खुद से अपना सेटअप बनाना है, समझने की कोशिश करनी है कि एक्चुअली ये काम कैसे करता है। अब हम आपको थोड़ा सा लेकर चलेंगे ब्रोकर की वेबसाइट पर, वहाँ पर आपको समझाएंगे कैसे चीज़ें काम करती हैं, कैसे सब कुछ होता है, ठीक। और ये भी समझाऊंगा कि केवल और केवल NIFTY FUTURES में ही आपको क्यों TRADING करनी चाहिए। देखिए, मैं स्टॉक फ्यूचर्स में जब भी TRADING करता हूँ, बहुत ज़्यादा केसेस होते हैं मैं हेजिंग करता हूँ, ठीक है। हेजिंग क्यों करता हूँ? क्योंकि वहाँ पर मुझे पता है कि मैंने स्टॉक्स खरीद के रखे हैं, अगर मैं वहाँ पर शॉर्ट पोजीशन नहीं लूँगा, मुझे अगर गिरावट दिखती है तो मेरा बड़ा नुकसान हो जाएगा, इसलिए मैं शॉर्ट पोजीशन फ्यूचर्स में ले लेता हूँ, जिससे कि मुझे आ, मतलब इधर भी बाजार अगर गिरती है, जैसे कि होता क्या है, बहुत से लोग हेजिंग के लिए करते हैं। मैंने कोई स्टॉक खरीदा, मान लेते हैं पाँच लाख का स्टॉक खरीदा, वो दस परसेंट ऊपर चला गया, ठीक है, पचास हज़ार का उसमें मुझे प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। अभी मुझे लग रहा है कि ये स्टॉक यहाँ पर रेजिस्टेंस पे है और अगर मैं यहाँ पर इसमें प्रॉफिट अपने बचाना चाहता हूँ, मैं इसी स्टॉक का फ्यूचर जो है शॉर्ट कर दूंगा और मुझे लगता है कि ये तीन परसेंट नीचे गिर सकता है। वो तीन परसेंट नीचे गिरा, तीन परसेंट नीचे जाने पे जो वो लॉस देगा मुझे, ठीक है, जो मुझे लॉस देगा वो पंद्रह हज़ार का, वो मुझे जब मैं फ्यूचर शॉर्ट किया हूँ तो वो मेरे प्रॉफिट में आ जाएगा, यानी कि फ्यूचर मुझे प्रॉफिट दे देगा और ये जब वापस आएगा तो मेरा वापस गेन हमारा ही हो जाएगा। तो I hope आप बात को समझोगे, हेजिंग कितनी बेहतरीन चीज़ है, ये कभी और डिस्कस करेंगे। अभी हम NIFTY FUTURES के सेटअप के बारे में बात करने चल रहे हैं, इसके लिए चलेंगे ब्रोकर की वेबसाइट पर, वहाँ पर आपको और डिटेल्स मिलेंगी, ठीक। अब हम आ गए हैं एग्जैक्टली नंबर पर चौदह हज़ार नौ सौ चौबीस, ये है निफ्टी फिफ्टी का लेवल, यानी कि निफ्टी फिफ्टी जो है वो अभी चौदह हज़ार नौ सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे पे क्लोजिंग दी है। अब निफ्टी फरवरी, अभी फरवरी चल रहा है, याद रखिएगा जो फ्यूचर्स होते हैं ये महीने की आखिरी जो आखिरी जो महीने का गुरुवार आता है उस दिन इनकी एक्सपायरी होती है, यानी कि उस दिन निफ्टी फिफ्टी और NIFTY FUTURES का प्राइस जो है वो मैच कर जाएगा। और मैच कर जाएगा का मतलब है कि यहाँ पर सेटलमेंट होगा। सेटलमेंट का फ्यूचर का मतलब क्या होता है, भविष्य में हम आप ये ट्रांजैक्शन करने वाले हैं। इसका सिंपल सा मतलब ये समझिए कि जैसे ही आपने चौदह नौ सौ छियालीस पे खरीदा NIFTY FUTURES को, तो आप ये मानते हो कि नौ सौ छियालीस से ऊपर ही बंदी करेगा, कब, महीने के आखिरी गुरुवार को, इसीलिए आप यहाँ पर बाई कर रहे हो, याद रखिएगा इस चीज़ को। और क्योंकि वहाँ पर आपको सेटलमेंट करना ही पड़ेगा, यानी कि महीने के अंत में, तो ये चौदह हज़ार से पंद्रह हज़ार से ये सोलह हज़ार चला जाए तो आपका बहुत बड़ा प्रॉफिट, अगर ये चौदह हज़ार चला जाता है तो आपका बड़ा लॉस। लेकिन अगर आप इस बीच अपने स्टॉप लॉसेस को मेंटेन करते हुए आगे बढ़ते हो तो आपको काफ़ी चीज़ें अच्छी मिल जाएंगी, जो कि आपके लिए एक REGULAR INCOME का सोर्स भी बन सकती हैं। उसी पे मैं फोकस करना चाहता हूँ। अभी हम आगे बढ़ते हैं, ठीक। ये हो गया फरवरी फ्यूचर। और देखिएगा यहाँ पर एक प्राइस में अंतर है, कितने रुपए का, चौबीस और बीस, चौवालीस होता है दो, यानी कि बाईस रुपये अंतर है। ये बाईस रुपये क्या है, ये बाईस रुपये है प्रीमियम। प्रीमियम क्या होता है वो मैंने आपको ऑप्शन वाली वीडियो में समझाया है। प्रीमियम का मतलब ये होता है कि आने वाले समय में ज़्यादा लोगों को, और ये हमेशा लगता रहता है कि बाजार लॉन्ग टर्म में ऊपर ही जाती है, इसीलिए एक प्रीमियम भी रहता है। दूसरी चीज़, जब आप ऑप्शन में ट्रेड किए, कभी किए होंगे तो आपको पता होगा वहाँ पर भी एक प्रीमियम काम करता है कि जैसे कि मैं पंद्रह हज़ार का फ्यूचर, सोलह हज़ार का ये फ्यूचर ना खरीद के मैं सोलह हज़ार का निफ्टी का कॉल ऑप्शन खरीद लूँ, ठीक है, कि मुझे बहुत सस्ता मिल रहा होगा, वो जो प्रीमियम होगा उसी में ये एडजस्ट होता है। बस इतना समझिए कि निफ्टी फिफ्टी के मुकाबले, ये चीज़ें मैं कभी और एक्सप्लेन करूँगा, नहीं तो वीडियो अननेसेसरी लंबी हो जाएगी। निफ्टी जो प्राइस चल रहा है उससे 95% केसेस में उसका जो फ्यूचर होगा वो प्रीमियम पे ही ट्रेड करता है। बहुत बाजार में तबाही आ गई, मंदी छा गई, किसी को लेना ही नहीं है निफ्टी फ्यूचर पॉजिटिव साइड, सबको शॉर्ट ही करना है, तभी ये फ्यूचर्स डिस्काउंट में जाते हैं, नहीं तो ये हमेशा आ, मतलब एक बढ़िया हैंडसम प्रीमियम पे भी इवन कभी कभी पचास पचास साठ साठ पॉइंट का प्रीमियम होता है। ठीक, अभी आप ये समझ गए। ये चीज़ें आप देखोगे मार्च फ्यूचर चौदह नौ सौ पचासी यहाँ से भी लगभग लगभग चालीस पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है, यानी कि निफ्टी मार्च में लोग और ऊपर जाते हुए देख रहे हैं। ये सिर्फ देखने की बात नहीं है, आपको ज़्यादा प्रीमियम देना पड़ता है जितनी दूर का आप खरीदते हो। जैसे कि निफ्टी का अप्रैल फ्यूचर पंद्रह हज़ार अठारह पे चल रहा है, तो अगर आप अप्रैल फ्यूचर खरीदते हो तो आपको अप्रैल वाली एक्सपायरी में सेटलमेंट करना पड़ेगा, अप्रैल तक आप सुरक्षित रहोगे। ये हो गया लॉन्ग टर्म के लिए। मैं यहाँ पर शॉर्ट टर्म की बात करूँगा और फ्यूचर्स की बात समझाने की आपको कोशिश करूँगा। यहाँ पर मैंने आपको जो चीज़ें समझाई, आप थोड़ा सा बैक टेस्ट कीजिएगा, आप चीज़ों को समझोगे और वीडियो को रिपीट करके देख लीजिएगा अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आई। तो अब हम थोड़ा सा मार्जिन की बात कर लेते हैं, कितना पैसा हमको देना पड़ेगा, उसके बाद हम एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। चलिए मैं फरवरी फ्यूचर की बात करूँगा, इस पर मैं क्लिक करूँगा, ठीक है, क्लिक करूँगा, उसके बाद बाई पे क्लिक करूँगा। तो आप देख रहे हो चौदह नौ सौ छियालीस चल रहा है। और एक बार के लिए मैं अगर आपको इसका कैलकुलेटर करके दिखा दूँ कि चौदह नौ सौ छियालीस पे अगर आप पचहत्तर क्वांटिटी लेते हो तो आपको एग्जैक्टली कितना पैसा देना पड़ता है, तो वो पहले मैं दिखा देता हूँ, और आपका एक्सचेंज आपसे कितना लेता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चौदह हज़ार, एक मिनट, चौदह हज़ार nine four six, nine four six into कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव, तो आ, कितना आ गया ग्यारह लाख बीस हज़ार रुपये, यानी कि ग्यारह लाख बीस हज़ार का सामान आप खरीद रहे हो। तो इस रिस्क को आपको समझना है, क्योंकि निफ्टी ढेर सारे स्टॉक्स को लेकर चलती है, इसलिए वहाँ पर ऐसा एकदम कभी तबाही कभी ये नहीं हो जाता है, कभी कभी हो जाता है, कोई इवेंट है तो निफ्टी दो चार परसेंट भाग गई, तो आप समझ सकते हो कि निफ्टी जब दो परसेंट भागेगी तो वो कितना ऊपर जा सकती है। दो परसेंट ऊपर में यानी कि निफ्टी पंद्रह इंटू बीस करोगे तो लगभग लगभग सॉरी बीस नहीं, मैं परसेंटेज कैलकुलेट ऐसे ही अजीब तरीके से करता हूँ, तो लगभग लगभग निफ्टी तीन सौ पॉइंट भाग जाएगी। और अगर आप इतना बड़ा रिस्क लेने के लिए नहीं तैयार खड़े हो तो आपको स्टॉप लॉसेस मेंटेन करना चाहिए। 300 पॉइंट ऊपर निफ्टी का मतलब बाईस तेईस हज़ार का आपका प्रॉफिट या फिर बाईस तेईस हज़ार का आपका लॉस, ये होगा। रिस्की है तो थोड़ा सा आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। मैंने आपको समझा दिया, 11 लाख का सामान आप खरीद रहे हो, लेकिन आपको पैसा कितना देना है, मैं एक मिनट यहाँ पर रेगुलर ऑर्डर कर लेता हूँ। ओवरनाइट पोजीशन, आपको पैसा कितना देना है एक लाख अड़सठ हज़ार, मतलब आप क्लोज टू पंद्रह परसेंट की मार्जिन मनी दे रहे हो। और ये आप एक लाख अड़सठ हज़ार में इसको घर लेकर जा सकते हो। आई होप आप बात को समझ रहे होगे। एक लाख अड़सठ हज़ार में आपको ये आपके डिलीवरी मिल जाएगी, यानी कि आप ओवरनाइट पोजीशन लेकर जा सकते हो। डिलीवरी नहीं मिलेगी, ओवरनाइट पोजीशन मिल जाएगी कि आप इसको महीने के आखिरी गुरुवार तक होल्ड कर सकते हो एक लाख अड़सठ हज़ार देकर। याद रखिएगा एक लाख अड़सठ हज़ार ये तो आपसे ले लिया जाएगा, लेकिन अगर ये आपके अगेंस्ट चला गया, चलिए मान लेता हूँ कि सौ पॉइंट आपके खिलाफ चला गया, तो जो साढ़े सात हज़ार आपको एम टू एम होगा, मार्केट टू मार्केट, मतलब मार्केट टू मार्केट का मतलब एक मिनट के लिए उसको आप प्रॉफिट लॉस ही समझिए। तो अगर आपको प्रॉफिट होगा वो आपके डीमैट में अलग से आ जाएगा, अगर आपको लॉस होगा वो आपके डीमैट में अलग से कट जाएगा। लेकिन ये जो एक लाख अड़सठ हज़ार रुपये है ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होकर के आपकी पोजीशन में बरकरार रहेगा, यानी कि इतना पैसा होना ही चाहिए आपके पास। इसके अलावा आपके पास कुछ और फंड्स होने चाहिए जो आप लॉस में दे सको, प्रॉफिट आएगा तो आपके खाते में ही डायरेक्टली आ जाएगा। यहाँ पर आप समझ गए, इंट्राडे में अगर आप यही ट्रेड करना चाहते हो, जो कि हमारा सेटअप ही पूरा इंट्राडे पे है, हम ओवरनाइट पोजीशन बिल्कुल रखते ही नहीं है, उस सेटअप के लिए आप कनेक्ट कर सकते हो। बाकी मैं आपसे कहूँगा आप खुद से बैक टेस्ट करेंगे तो एक अच्छा सेटअप आप खुद जनरेट कर पाएंगे और इस पर आप खुद फोकस करके ट्रेड भी ले पाएंगे। ठीक, इंट्राडे में आपको कितना पैसा देना है उस 11 लाख के सामान के लिए, सिर्फ और सिर्फ इक्यावन हज़ार। अब ये इक्यावन हज़ार को मैं साठ हज़ार मानूंगा, क्योंकि सात हज़ार रुपये हम एक मार्जिन मनी रखेंगे, यानी कि अगर आपके पास साठ हज़ार रुपये हैं आप ये सेटअप पे काम कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पर हम रिस्क ही इतना लेते हैं कि हमारा सात आठ हज़ार में काम चल जाएगा। उसको मैं आपको समझाऊंगा। चलिए एक बार वापस चलेंगे अपने पेंट वाले पेज पर। अभी तक अगर आपने वीडियो लाइक नहीं करी तो लाइक कर लीजिए। मैं आपको फ्यूचर्स बिल्कुल आसान भाषा में समझा दूंगा कैसे यहाँ पर REGULAR INCOME जनरेट हो सकती है इतनी महंगी बाजार में, कैसे आप ये काम करके पैसा कमा सकते हो वो भी समझाऊंगा। अब हम चलते हैं वापस यहाँ पर। यहाँ पर बड़ी गंदगी मची हुई है, हम थोड़ी सी सफाई करेंगे। I hope आप वीडियो तब तक लाइक कर लोगे। तो भाई साहब हम आ चुके हैं एकदम नीट एंड क्लीन पेज पर। मैं आपको कुछ समझाऊंगा। हमने आपसे बात करी कि क्लोज टू बावन हज़ार रुपये आपके कहाँ पर लगेंगे मार्जिन मनी में, इंट्राडे की बात मैं कर रहा हूँ। और आ, आप लोगों में से अब कुछ लोग एक धड़ा आ जाएगा कि इंट्राडे रिस्की होता है। भाई निफ्टी में जब आप ट्रेड कर रहे हो तो ओवरनाइट पोजीशन होल्ड करनी रिस्की होती है। कल क्या हो जाए हमें नहीं पता है। कल निफ्टी अगर पाँच परसेंट नीचे खुल गई, हम तो गए, हमारा सेटअप तबाह हो गया, हम कुछ नहीं कर सकते वहाँ। जी हाँ, इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ जब भी आप यहाँ पर फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करना, इंट्राडे में ही करना। दूसरी चीज़, स्टॉप लॉसेस को एकदम मेंटेन करके करना है, हमको कोई रिस्क यहाँ पर नहीं लेना है। ठीक, अभी आते हैं वापस। ये बावन हज़ार रुपये हम क्या खरीदेंगे, NIFTY FUTURES को खरीदेंगे या फिर बेचेंगे, सेटअप रहेगा हमारा। अब बावन हज़ार के बाद आठ हज़ार रुपये हम अपने मार्जिन मनी में रखेंगे, यानी कि टोटल हमारी जो कॉस्टिंग आई वो आई साठ हज़ार रुपये। ठीक है, अभी इस साठ हज़ार पे अगर हमको लगभग लगभग पाँच सौ रुपये कमाना है, ठीक है, तो हमें आठ परसेंट का रिटर्न जनरेट करना पड़ेगा। और ये आठ परसेंट रिटर्न इस पचास हज़ार पे नहीं जनरेट करना है, हमको ग्यारह लाख रुपए पे करना है आठ परसेंट का रिटर्न। तो ग्यारह लाख पे कितना पैसा हम कमा लें कि बावन हज़ार का आठ परसेंट हो जाए। तो पहले बावन हज़ार का आठ परसेंट हम निकालेंगे तो क्लोज टू फाइव हंड्रेड रुपीज़ आता है। और मैं इसी की बात करूंगा, याद रखिएगा, प्लस हमको लगभग लगभग डेढ़ सौ रुपये ब्रोकरेज देनी पड़ेगी। मैं दो सौ रुपये मान लेता हूँ, हाँ दो सौ या कहीं कहीं थोड़ी ज़्यादा लग जाती है। आपसे मैं ये रिक्वेस्ट जरूर करूँगा, अगर आप इंट्राडे करते हो, फ्यूचर्स में ऑप्शंस में करते हो, तो आपको ज़रूर किसी डिस्काउंट ब्रोकर के साथ होना चाहिए। हमारे सभी पार्टनर्स बहुत ही सस्ता रेट प्रोवाइड करते हैं फ्यूचर्स में ट्रेडिंग को। मैं यहाँ पर दो सौ रुपये चार्ज मान लेता हूँ। ठीक, अगर आपके पास कोई ब्रोकरेज फ्री प्लान है वो तो बहुत सस्ता हो जाएगा। खैर मैं दो सौ रुपये मान लेता हूँ, क्लोज टू सात सौ, या फिर मैं इसको मान लूँगा साढ़े सात सौ हम कमाएंगे।
तो हमारी जेब में पाँच सौ आएगा और हम दो ढाई सौ हम चार्जेस के रूप में देंगे। ये साढ़े सात सौ कमाने के लिए हमको निफ्टी में कितने पॉइंट का खेल खेलना है? सिर्फ और सिर्फ दस पॉइंट का। ये तो गलत बात है, सिर्फ दस पॉइंट में हमें साढ़े सात सौ मिल जाएंगे। जी हाँ, सिर्फ दस पॉइंट अगर आप निफ्टी में कमा लेते हो तो आपको साढ़े सात सौ मिल जाएंगे, जो कि यहाँ पर हो जाएंगे। लेकिन हम दस पॉइंट पे खेल नहीं खेलेंगे। मतलब मैं आपको एक चीज़ कह रहा हूँ कि आप निफ्टी को सिर्फ दस पॉइंट प्रेडिक्ट कर लो, ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, जो कि वो हर दो चार मिनट में ऊपर नीचे इतने होती ही रहती है। ठीक, तो आप साढ़े सात सौ कमा लोगे, जहाँ पर आपकी REGULAR INCOME पाँच सौ हो जाएगी। और आपको फंड कितना लगाना है? सिर्फ बावन हज़ार, साठ हज़ार का रिस्क है ओवरऑल, मतलब आपका साइज है साठ हज़ार पोर्टफोलियो है। तो अभी मैं यहाँ पर आपको कह रहा हूँ कि हम, हमारा जो सेटअप है वहाँ पर हम निफ्टी में थर्टी टू फोर्टी पॉइंट का ये हम प्रॉफिट देखते हैं, और सिर्फ प्रॉफिट ही नहीं होता बाज़ार में, याद रखिएगा, और हम ट्वेंटी टू थर्टी पॉइंट का हमारा लॉस होता है उसमें। ये जो सेटअप है ये मैं आपको भी बनाने को कहूँगा, क्लोज टू वहीं यहीं का आपको सेटअप बनाना है। और दिन में तीन ट्रेड्स आपको लेने हैं, याद रखिएगा, दिन में तीन ट्रेड्स लेने हैं, जहाँ पर आपको, मैंने ये बहुत छोटी बात करी है पाँच सौ, आप मतलब हम यहाँ पर कोई तारीफ़ नहीं करना चाहते, कुछ कहना नहीं चाहते, इसीलिए मैं आपसे कहूँगा आप बैक टेस्ट ज़रूर कीजिए, चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए। हम सब कुछ आपके साथ शेयर कर रहे हैं, एक एक चीज़ आप समझने की कोशिश कीजिए मैं क्या कह रहा हूँ। हमारा जो सेटअप है, हम सिर्फ और सिर्फ, और कोई कुछ भी कहे कि निफ्टी में हमको पचास लेना है, सौ पॉइंट लेना है, नहीं, आपको सिर्फ तीस और चालीस पॉइंट के प्रॉफिट के लिए ट्रेड करना है। बीस और तीस पॉइंट के लॉस के लिए आपको एक ऐसा सेटअप तैयार करना है अपने लिए। टेक्निकल इंडिकेटर्स देख लीजिए, आप हमारे साथ कनेक्ट होंगे, हम आपको आ, मतलब हेल्प भी कर सकते हैं इसमें। अभी आगे बढ़ता हूँ मैं, समझने की कोशिश कीजिएगा कि अगर यहाँ पर आपको तीस और चालीस पॉइंट के बीच में ट्रेड में एग्जीक्यूशन करना है तो मैं पैंतीस पॉइंट मान लेता हूँ, पैंतीस पॉइंट, ठीक है, इंटू मैं थ्री कर लेता हूँ, ठीक है, इंटू थ्री कि तीनों ट्रेड्स हमारे लॉस में चले गए, तो हमें कितना नुकसान झेलना पड़ेगा, एक सौ पाँच पॉइंट का नुकसान झेलना पड़ेगा। और जो कि मतलब एकदम वर्स्ट सिचुएशन में ही हो सकता है कि हम जो भी ट्रेड ले रहे हैं सारे हमारे चले गए, यानी कि एक सौ पाँच पॉइंट का हमारा लॉस हो सकता है और एक सौ पाँच पॉइंट का हमारा प्रॉफिट भी हो सकता है। और एक सौ पाँच पॉइंट के लॉस का मतलब हमारा लॉस कितना है, क्लोज टू आठ हज़ार का। और बस याद रखिएगा इस चीज़ को। और एक सौ पाँच पॉइंट के प्रॉफिट का मतलब है हमारा प्रॉफिट कितना है, क्लोज टू आठ हज़ार रुपये का। तो इन्हीं दोनों के बीच में समन्वय बिठाना है हमको, किस तरीके से वो मैं समझा देता हूँ। अब एक मिनट, सॉरी भूल गया था, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच पे ही रह गए। यहाँ पर एक्चुअली एक सौ पाँच नहीं होगा, ये पचहत्तर होगा, क्योंकि हमें इसके बीच का स्टॉप लॉसेस लेने पड़ेंगे जो कि पच्चीस पॉइंट के आसपास का आएगा। तो हमें जो स्टॉप लॉस लेना पड़ेगा वो पचहत्तर पॉइंट का होगा। और पचहत्तर पॉइंट के स्टॉप लॉस का मतलब है आपको जो लॉस होगा पचपन सौ रुपये का होगा। यहाँ पर आ, आपको पचपन सौ रुपये का लॉस देना पड़ेगा एक दिन में, अगर आप एग्जैक्टली इस पे काम कर रहे हो। बाकी ये वर्स्ट केस सिचुएशन है, ये बेस्ट केस सिचुएशन है कि आपको अगर प्रॉफिट होगा तो आठ हज़ार का होगा, अगर वर्स्ट केस सिचुएशन में आपको लॉस होता है, बेस्ट केस सिचुएशन में आपको प्रॉफिट होता है तो आठ हज़ार, वर्स्ट केस सिचुएशन में अगर आपको लॉस ही हो जाता है तो लगभग लगभग पचपन सौ होगा। यहाँ पर आपको मैंने जो चीज़ें समझाई उसको अलग भाषा में हम समझने की कोशिश करेंगे। इस पर एक बार और सफाई कर लेते हैं जिससे कि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे। जी हाँ, तो हम यहाँ पर आ चुके हैं। अब मैंने शुरुआत में आपसे कहा था कि पंद्रह हज़ार पे निफ्टी चल रही है, ठीक है। हमारा जो आ, मतलब स्टॉप लॉस है वो कितने पे जा रहा है, क्लोज टू 25 या 30 पॉइंट। और यहाँ पर बहुत बड़ा रिस्क रिवार्ड हमको लेकर नहीं चलना है, क्योंकि सेटअप की जो एक्यूरेसी है, सेटअप का जो सक्सेस रेशियो है, वो डिपेंड करेगा कि आपको ट्रेड कहाँ पर लेना है, कैसे क्या करना है। ठीक, अभी हम 15,000 की बात कर रहे हैं, अगर निफ्टी 15,035 चली गई तो हमारा टारगेट हिट हो जाएगा, टारगेट हिट। ठीक, अगर निफ्टी 15,035 चली गई, हमारा टारगेट हिट, तो हम कितना प्रॉफिट लेकर बाहर निकल गए। और अगर आपका पहला टारगेट हिट हो जाता है, आप नो फ्रेश ट्रेड लेंगे, कोई भी फ्रेश ट्रेड नहीं, मतलब अब आपको अगला ट्रेड लेना ही नहीं है। ये हमारे सेटअप की सबसे बड़ी खूबी है कि अगर हमारा पहला टारगेट हिट हुआ, हम कोई लालच नहीं करते हैं, हम 5 पॉइंट बाजार को दे देते हैं उनके ब्रोकरेज के लिए, 30 पॉइंट जो कि लगभग लगभग 2000 रुपीज़ होता है, ठीक है, 2000 रुपये होते हैं, ये हम बाजार से लेकर चुपचाप एग्जिट कर जाएंगे, हमारा 2000 इनकम जनरेट हो गई। अब हम अगले दिन आएंगे, चलिए मान लेते हैं कि हमारा, हमारी बाज़ार चौदह हज़ार नौ सौ पचहत्तर चली जाती है, हमारा स्टॉप लॉस हिट कर देती है 25 पॉइंट का। अभी 25 पॉइंट में हमको 5 पॉइंट और ब्रोकरेज भी देनी होगी, याद रखिएगा, इस चीज़ को मैं नहीं भूलूंगा, चिंता मत करिए। तो 30 पॉइंट हो गया, क्लोज टू हमें 2250 रुपये या 2300 रुपये हमको बाज़ार को देने पड़ेंगे और हम एग्जिट कर जाएंगे। ठीक है, एग्जिट कर जाएंगे। अब आप सोचोगे कि यहाँ पर हमको दूसरा ट्रेड लेना चाहिए या नहीं, क्योंकि जब हमारा प्रॉफिट हुआ तो हमने दूसरा ट्रेड नहीं लिया और जब हमारा लॉस हुआ तो हम दूसरा ट्रेड क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमारा सक्सेस रेशियो इसी तरीके से है। अगला ट्रेड हम लेते हैं और वहाँ पर मान लेता हूँ कि हमारा टारगेट हिट हो जाता है, तो हमको वहाँ पर कितना मिल जाएगा, दो हज़ार रुपये। दो हज़ार रुपये हमको बाज़ार से मिल जाएगा, जो कि हमें सिर्फ और सिर्फ 300 के लॉस में रखेगा। अभी वर्स्ट के सिचुएशन की भी मैं, मैं, मैं बात करूंगा, और क्या हम वर्स्ट के सिचुएशन में कुछ ऐसा कर पाएंगे जहां पर हम सर्वाइव कर पाएँ। जी हाँ, मैं वही सर्वाइवल की बात करूंगा। जैसे कि जिस दिन आपका टारगेट हिट होगा, आप एक दिन बाहर हो जाओगे और बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको ये टारगेट्स ही मिलते रहेंगे बाज़ार में। अब ये कैसे होगा, इसको मैं थोड़ा सा चार्ट पर चलकर आपको समझाऊंगा। लेकिन जो आपको यहाँ पर ट्रेड्स लेने हैं, जैसे कि हम हमेशा अपने स्टॉप लॉसेस को मेंटेन करते हैं, तो जो आपको जिस दिन आपको बाजार ने पहली बार चोट दिया उस दिन आ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बाजार से भिड़ जाओगे, नहीं नहीं कि मेरा टारगेट हिट करके ही दो, नहीं, आपको स्टॉप लॉस लेना है, एग्जिट करना है, फिर से स्टॉप लॉस लेना है, एग्जिट करना है, और वहाँ पर हम मैक्सिमम 3 ट्रेड करेंगे। अगर हमारे तीनों लॉस में चले जाते हैं, हम अगले दिन आएंगे, हमें थोड़ा सा फंड की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन ये वर्स्ट की सिचुएशन होगी। ये हो गई पहली केस, ठीक है, पहला केस सिनारियो ये हो गया। दूसरे केस में मैंने आपसे कहा कि जिस दिन हमारा 2000 का प्रॉफिट हुआ हम बाजार से एग्जिट कर जाएंगे। अभी हमको यहाँ पर करना क्या है, अभी हमको सिर्फ और सिर्फ अपने लॉसेस को मेंटेन रखना है कि वो जो है बहुत आगे ना बढ़ जाएं, इसीलिए हम अगला ट्रेड भी यहाँ पर लेंगे, सेम चीज़। और एक हमारा अगर लॉस गया है और एक हमारा प्रॉफिट गया है, ठीक है, एक हमारा ट्रेड लॉस में चला गया, एक हमारा प्रॉफिट में चला गया, तो ब्रोकरेज कट पिटा के हमको जीरो जीरो पे हम रह जाएंगे, यानी कि उस दिन हमारा नो प्रॉफिट नो लॉस हुआ। लेकिन अगर मान लेता हूँ कि उस दिन आपका दूसरा ट्रेड भी लॉस में गया, तो चलिए आपको लॉस एक बार के लिए और हो गया, तो फिर हम तीसरे ट्रेड पे जाएंगे और बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, हम 90% श्योरिटी के साथ कह सकते हैं कि आपको तीसरा ट्रेड प्रॉफिट में जाएगा। ये 90% श्योरिटी मैं ट्रेड के प्रॉफिट में जाने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर तीन में से आपको एक भी ट्रेड पॉजिटिव नहीं मिला तो हमारी एक्यूरेसी 90% से नीचे चली जाएगी, जो कि कम है, बहुत ज़्यादा कम है। क्योंकि बहुत मतलब वर्स्ट के सिचुएशन में भी आप कैसे गलत हो सकते हो, आंख बंद करके भी अगर आप ट्रेड लेते हो तो कैसे गलत हो सकते हो, ये मैं आपको चार्ट पे भी दिखाऊंगा। खैर, अगर हम तीसरा ट्रेड ही पॉजिटिव पा जाते हैं तो हमारा जो लॉस होगा वो और जो ब्रोकरेज जुड़ भी जाएंगी तो वो, वो इसके आसपास ही आ जाएगा, यानी कि हमें उस दिन उतना ही लॉस हुआ जितना उसके एक दिन पहले प्रॉफिट हुआ था। क्लोज टू आसपास ही रहेगा क्योंकि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है। अब मैं चलूँगा चार्ट पर, आपको कुछ चीज़ें समझाऊंगा क्योंकि थियरी बहुत हो गई, अब प्रैक्टिकल पे चलते हैं, प्रैक्टिकल पे समझने की कोशिश करते हैं। चलिए चलते हैं चार्ट पर। जहाँ निफ्टी फरवरी फ्यूचर्स के हम चार्ट पर आ गए हैं। कैंडल आपको लगानी है तीन मिनट की, याद रखिएगा जब भी आप ट्रेड कीजिए कैंडल तीन मिनट की लगाइए। सेटअप हम आपको बता देंगे, लेकिन उससे पहले हम करते क्या हैं वो हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। एक बार के लिए यहाँ पर मैं मान लेता हूँ कोई भी एक ही चीज़ पे हम चलेंगे, या तो हम बाई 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 करेंगे, सेल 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 करेंगे कि हम बाज़ार को बताना चाहते हैं कि हम गलत होंगे या सही होंगे। चलिए मान लेते हैं निफ्टी खुल गई और मैंने यहाँ पर मान लेता हूँ मैं शॉर्ट कर दिया, ठीक है, हमें एक बार स्टॉप लॉस दे गई बाज़ार, ठीक है, बाज़ार खुली और हमने शॉर्ट कर दिया, कुछ भी नहीं सोचा समझा, विदाउट सेटअप हमने शॉर्ट कर दिया, हमको स्टॉप लॉस दे गई। लेकिन जब हम दोबारा शॉर्ट करेंगे इसको यहाँ कहीं तो हमें टारगेट भी देगी। फिर से मान लेते हैं हम शॉर्ट करते हैं, हमें स्टॉप लॉस देगी, तो वह हमारी लॉस वाली सिचुएशन यहाँ पर बनी। लेकिन अगर हमने बाज़ार को खुलते ही बाई कर लिया तो हमें पहले तो टारगेट दे जाएगी, ठीक है, आपको पता है। उसके बाद फिर से जैसे ही हमको मौका मिला हमने बाई किया, हमको फिर से टारगेट दे जाएगी, लेकिन हमको उस दिन टारगेट पे एग्जिट कर जाना है। तो ये हो गई एक सेटअप की बात, एक नॉर्मल सिचुएशन की बात। ये सब चीज़ें काम कैसे करेंगी, थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो गए होंगे तो उसके लिए समझना होगा, थोड़ा सा आपको डेटा रीड भी करना आना चाहिए। बाकी हर चीज़ मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि बाज़ार खुली ऊपर जा रही है, अब हमेशा याद रखिएगा निफ्टी में हम आप, आपको ट्रेंड पे ही ट्रेड लेना है। यहाँ पर अगर आपको लग रहा है बाज़ार ऊपर ही ऊपर जा रही है तो आपको बाई साइड हो जाना है। अगर आपको लग रहा है बाज़ार यहाँ से गिर रही है गिर रही है, कैंडल्स तीन गिरने वाली बन चुकी हैं, तो आप चौथी कैंडल पे अगर कोई रिट्रेसमेंट मिलता है आप शॉर्ट कर दीजिए। जैसे कि तीसरी यहाँ पर क्या होगा कि तीन कैंडल्स पॉजिटिव साइड बन गई, चौथी कैंडल पे अगर आपको रिट्रेसमेंट मिलता है बाई कर लीजिए, स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, मैं एक नॉर्मल सेटअप की बात कर रहा हूँ कि आपको यहाँ पर तीन कैंडल्स गिरती हुई मिली, ठीक है, इसके इसका लो इसने तोड़ा, इसका लो इसने तोड़ा, तो आपको रिट्रेसमेंट मिला, आपने शॉर्ट किया, सारे टारगेट आपके हिट हो गए, ठीक है। आपको तीन कैंडल्स ऊपर जाती हुई मिली, आपको एक रिट्रेसमेंट छोटा सा मिला, आपने बाई कर लिया, आपको सारे टारगेट मिल गए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए तीन कैंडल्स बहुत ही छोटी छोटी शॉर्ट करने के लिए मिली, आपने शॉर्ट किया, ठीक है, रिट्रेसमेंट पे, और आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया। फिर से क्या हुआ, आपको यहाँ पर मान लेते हैं, हाँ, तीन कैंडल्स आपको नीचे नीचे मिली, आपने इस रिट्रेसमेंट पे शॉर्ट किया, आपको सारे टारगेट मिल गए। I hope आप बात को समझ रहे होंगे। फिर तीन कैंडल्स आपको नीचे नीचे मिली, आपने यहाँ पर रिट्रेसमेंट पे शॉर्ट किया और आप देख लीजिए आराम से आपको सारे टारगेट मिल गए। फिर से क्या हुआ, एक दो तीन, यहाँ पे यहाँ पर हो सकता है आपने ट्रेड ले लिया हो कि इन तीनों को यहाँ पर, अब यहाँ पर थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाएगी आपको कि हम ट्रेड किस कैंडल पे लेंगे, इस पे लेंगे, इस पे लेंगे। यहाँ पर आप लेते तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता, लेकिन अगर आप यहाँ पर ले लेते आपके टारगेट हिट हो जाते। मैं सिर्फ यहाँ पर एक नॉर्मल सेंस की बात कर रहा हूँ कि आप एकदम कुछ भी हवा हवाई खेल भी आकर इस तरीके से खेल लिए स्टॉप लॉसेस को मेंटेन करके, तो आपको लॉस बहुत रेयर चांसेस में ही होंगे। अब NIFTY FUTURES में ट्रेड करने में सबसे बड़ा रिस्क पता है क्या है कि ह्यूमन साइकोलॉजी वाला रिस्क है कि बाजार अगर हमारे खिलाफ हमने हमारे ट्रेड लेते ही तीस पॉइंट नीचे चली गई, हमें बर्दाश्त नहीं होगा, कैसे हो गया, हम लॉस को और बढ़वा लेंगे। तो मैं आपसे कहता हूं कि अगर आप इसके लिए रेडी नहीं हो तो आप ये ट्रेड मत कीजिए। मैं फिर से कहूँगा ये ट्रेड आपके लिए है ही नहीं, क्योंकि ऑप्शन में आपका प्रीमियम टाइम वैल्यू कम हो जाती है। यहाँ पर आप ओवरनाइट होल्ड करके भी जा सकते हो जिनके पास बड़ा फंड है, लेकिन जिनके पास छोटा फंड है, मैंने आपको बोला है आपको बीस से तीस पॉइंट के बीच का स्टॉप लॉस लेना है। जैसे कि कभी हम तीस पॉइंट का ले लेंगे, कभी हम बीस पॉइंट का ले लेंगे, बात ठीक है। बाजार अगर खुलते ही आपको लग रहा है कि सब कुछ पॉजिटिव जाएगा, सिर्फ बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लीजिए कि अगर कुछ हो गया अगेंस्ट में तो आप उसको दे दीजिए, ले लीजिए। अब ये चीज़ें रिस्की हो जाएंगी अगर आप खुद से समझने की कोशिश करोगे। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ थोड़ा सा आर्टिकल्स पढ़िएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, ढेर सारे टेक्निकल इंडिकेटर्स का यूज भी कीजिएगा, और हो सकेगा तो तीन मिनट या दो मिनट की कैंडल पे ही आपको ट्रेड करना है, क्योंकि आपको बहुत ही छोटे टाइम फ्रेम में ट्रेड करके बाहर आना है। इस वीडियो में मैंने आपको दो तीन पार्ट में डिवाइड करके कैसे चीज़ों को समझाने की कोशिश की। I hope आपको बातें कुछ ना कुछ ज़रूर समझ में आई होंगी। जो कन्फ्यूजन होगी वो आप ईमेल करके अच्छे से ईमेल भेजिएगा, जिससे हम आपकी क्वेरी का सोल्यूशन दे सकें। और रही बात सेटअप वगैरह की, तो ढेर सारे टेक्निकल इंडिकेटर्स हैं। मैंने आपको एक तरीका बताया किस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हो। जैसे कि अगर आप देखोगे ये एक रेंज है, ठीक है, इस रेंज के ऊपर बाजार निकलेगी, आपको लग रहा है बढ़िया अपटिक मोमेंटम आएगा। ये रेंज जैसे तोड़े आप बाई ले लीजिए, बीस पच्चीस तीस पॉइंट नीचे आपको स्टॉप लॉस ले लेना है। और ये स्टॉप लॉसेस आप ये समझिएगा, ये बाजार आपसे ले नहीं रही है, वो देने के लिए आपसे एक होता है ना आहु, आहुति मांग रही है, वो आपको पाँच सौ देना चाहती है इसलिए आपसे तीन सौ ले रही है। इसके लिए अगर आप रेडी हो तो आप बाजार में रहिएगा, फ्यूचर में TRADING कीजिएगा, वरना रिस्क है यहाँ बहुत बड़ा है। तो I hope आप बात को समझ गए होंगे। मैंने इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा लंबी कर दिया। अब एक नटसेल में आपको कुछ बातें समझा कर जाऊँगा और वीडियो को ख़त्म करूँगा। तो भाई साहब ये तो कॉलेज टाइप का लेक्चर हो गया चालीस मिनट वाला। तो चलिए नटसेल में हम आपको समझा देते हैं। मैं ढेर सारे सेटअप की बात करता रहता हूँ कि किस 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 पैटर्न पे आपको क्या ट्रेड लेना है, और जिन लोगों के पास इंट्राडे पैटर्न है वो इस पैटर्न का भी यूज़ तीन मिनट की कैंडल पे इस इसमें कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम तीन मिनट की कैंडल लगा लेते हैं, मैं आपको उसका एक रिस्क रिवार्ड दिखा देता हूँ कि हम करते क्या, ठीक है। जैसे कि हुआ क्या, यहाँ पर अगर आप निफ्टी में ट्रेड करना चाहोगे, ठीक है, तो आप यहाँ पर बाई साइड रहते, ठीक है, और आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता। कोई बात नहीं, हम एक दिन और पीछे चलते हैं। सिर्फ वन, एक one trade in a single day की हम बात कर रहे हैं। हमने जो आपको इंट्राडे सेटअप प्रोवाइड किया है, इस दिन हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता, ठीक है। अब हम चार तारीख को आते हैं, चार तारीख को आते हैं, हम चार तारीख को आते हैं, जी हाँ हाँ, चार तारीख को आते हैं। हमको यहाँ पर क्या मिल गया, सेल सिग्नल मिल गया। और सेल सिग्नल मिलने के बाद हमको क्या हुआ, सेल सिग्नल मिला, उसके बाद हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता। चलिए हम और पीछे चलते हैं, एक मिनट, हम तीन तारीख को आते हैं। तीन तारीख एक दो तीन चार पाँच, मतलब ओवरऑल हमको यहाँ पर बाई सिग्नल मिलता, अगर हमको मिलता ही, क्योंकि ये कैंडल काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई तो हमारा यहाँ पर टारगेट हिट हो जा-, हिट हो जाता। बाकी यहाँ पर सिक्योरिटी कम है। मैं थोड़ा सा और पीछे आता हूँ, यहाँ पर हमें क्या मिलता, बाई सिग्नल, हमारा टारगेट हिट होता या नहीं होता। मैं एक बैक टेस्ट आपको दे रहा हूँ, हम जो आपको इंट्राडे पैटर्न प्रोवाइड किए हैं उस पर भी आप ट्रेड कर सकते हो। बाकी न-, निफ्टी का सेटअप थोड़ा सा अलग होता है, रिस्की हो जाता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसकी एक्यूरेसी जो हमारा पैटर्न है उसकी एक्यूरेसी उतनी अच्छी नहीं रहेगी जितना आपको स्टॉक सिलेक्शन पे मिलता है, क्योंकि निफ्टी हर दिन एक अच्छे अहम लेवल पे नहीं होती है। तो जैसे कि आपने देखा शुरुआत के हमारे स्टॉप लॉसेस हिट हो गए, उसके बाद हमारे टारगेट हिट हुए, निफ्टी बहुत अच्छे लेवल को तोड़ कर गई थी, निफ्टी चौदह पाँच सौ के ऊपर गई थी, इसलिए यहाँ पर बढ़िया ट्रेड बन पाया था। आई होप आप बात को समझ रहे होगे। तो फिर अगर आप पीछे जाते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमको सेल सिग्नल मिला था, हम, हमें, हमारे सारे टारगेट हिट होते, ठीक है। और थोड़ा सा पीछे आते हैं, हमको यहाँ पर भी सेल सिग्नल मिला था, सारे टारगेट हिट होते, ठीक। अब ये बातें हो रही हैं इंट्राडे सेटअप की। जैसे यहाँ पर हमको सेल सिग्नल मिला लेकिन हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता, क्योंकि निफ्टी एक अहम लेवल के आसपास नहीं थी, घूम रही थी तेरह आठ सौ चालीस तीस बीस के आसपास। तो आप समझा कीजिए कि जो हमारा इंट्राडे पैटर्न है वो अलग लॉजिक पे काम करता है, लेकिन अगर आप उसको भी इस जो मैंने ये वीडियो आपको समझाई यहाँ पर इम्प्लीमेंट करते हो तो लॉस और प्रॉफिट के बीच में ही आप चलते रहोगे, लॉस बड़ा नहीं होगा। तो इस वीडियो को अगर आप नटसेल में समझना चाहते हो तो सिर्फ तीन बातें आपको समझ कर जानी है। हम इसको सेव नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा तीन बातें आपको समझनी है। पहला चीज़, फ्यूचर्स में आप ट्रेड कर रहे हो तो याद रखिएगा रिस्की बिजनेस है और आप 11 लाख रुपए का सामान लेकर बैठे हो सिर्फ और सिर्फ पचास हज़ार में। तो आप ये मत देखिएगा पचास हज़ार पे आपको कितना लॉस हुआ, आप ये देखिएगा 11 लाख पे आपको नुकसान और प्रॉफिट हो रहा है। तो जो बड़े रिस्क लेने वाले लोग हैं, ठीक है, और बड़ा रिस्क निफ्टी से अगर आप फ्यूचर्स में सबसे सेफ ट्रेड करना चाहते हो तो आप निफ्टी में ही कर सकते हो। स्टॉक्स में कुछ बुरी न्यूज़ आ जाएगी, कुछ भी हो जाएगा, लेकिन निफ्टी में अच्छी बुरी न्यूज़ नहीं आती है। निफ्टी में एक होता है कि बहुत तगड़ा अपटिक डाउन डाउन टिक भी हो गया तो दो चार परसेंट निफ्टी मतलब भयंकर केसेस में ही भाग जाती है, ऊपर नीचे हो जाती है। बाकी निफ्टी चालीस पचास पॉइंट ऊपर, चालीस पचास पॉइंट नीचे ऐसे ही खुलती रहती है, आपको पता है। और ये ओवरनाइट रिस्क की बात हो गई। अगर आप एक किसी सेटअप पे हो, किसी पैटर्न पे हो जो कि हम आपको प्रोवाइड भी करेंगे, तो फिर आप एक बेटर ट्रेडर बन पाओगे। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए थी, मैं आपको कोई ट्रेड लेने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। फ्यूचर्स में ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा रिस्की है, इसलिए आपको अलर्ट कर रहा हूँ। अगर आप विदाउट स्टॉप लॉस जाओगे तो समझ लीजिएगा आप दरिया में कूद रहे हो। You have to be very careful for that. अभी मैंने आपको समझा दिया कि हमारा जो स्टॉप लॉस और टारगेट रहेगा वो ऐसे रहेगा पैंतीस और पच्चीस पॉइंट का। हम जो ट्रेड करेंगे, अगर हमारा पहला ट्रेड प्रॉफिटेबल हो गया, जो कि मोस्ट ऑफ द केसेस में होगा, ठीक है, और आ, हमारे स्टॉप लॉसेस भी जाएंगे। अगर महीने में हमको मान लेता हूँ बाईस दिन ट्रेड मिलता है तो हो सकता है कि हमारा आ, बारह दिन टारगेट आ जाए और बारह दिन स्टॉप, दस दिन हमारा स्टॉप लॉस आ जाए, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, ये जो दस दिन आपके स्टॉप लॉसेस आएंगे ये आपको कॉस्ट टू कॉस्ट पे रखेंगे और कुछ पैसा यहाँ से भी थोड़ा थोड़ा चला जाएगा जो आपके बारह दिन टारगेट्स आए हैं। तो ओवरऑल जो आपका टारगेट आएगा और जो सेटअप की वैल्यू आएगी निकल करके वो आएगी close close to close to मैं कह रहा हूँ पाँच या छः दिन की इनकम, ठीक है। पाँच या छः दिन की ही इनकम आएगी जो आपके टारगेट्स हिट हुए हैं, क्योंकि जिस दिन हमारे स्टॉप लॉसेस हिट होंगे उस दिन हम उसकी रिकवरी करने में लगेंगे सिर्फ तीन ट्रेड से, ठीक, क्योंकि हम प्रोबेबिलिटी पे काम कर रहे हैं। ये सब चीज़ें और डिस्कस करता रहूँगा मैं। तो जो हमें छः दिन के एग्जैक्टली प्रॉफिट्स मिलेंगे पाँच छः दिन के, वो क्लोज टू चार सौ से पाँच सौ रुपये होते हैं। और मैं इस सेटअप पे यही चीज़ आपको समझाने की कोशिश करूंगा। Let's see कि इस वीडियो को कितने लोग आ, मतलब एंथुजियाज्म के साथ देखते हैं। मुझे पता है इतनी लंबी वीडियो कोई देखेगा नहीं, लेकिन जो भी लोग देखते हैं उनमें कितना इंटरेस्ट आता है और वो चीज़ों को किस तरीके से सीखने की कोशिश करते हैं, ये सब चीज़ें बहुत मायने करेंगी कि आगे भी मैं ऐसी वीडियोज़ को बनाता रहूँ। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। यहाँ तक अगर आप आए हो तो सच में आपके पास एक लर्निंग कीड़ा है, उसको जगा कर रखिएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप मेरे सेटअप पे काम कीजिए, अपने सेटअप पे काम कीजिए या फ्यूचर्स में ही काम कीजिए, लेकिन आप सीखना चाहते हो चीज़ों को, इस चीज़ के लिए आपको बहुत बड़ा थम्सअप। आप बाजार से बहुत पैसा कमाओगे, ऐसी मेरी शुभकामनाएं हैं आपके लिए। बस लालच और फियर के बीच में जो थिन लाइन होती है ना, उसको पकड़ के आपको चलना है। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए बाय बाय।